नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में पुनः आपका फिर से स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज का टॉपिक है कि हाइड्रोजन का निर्माण, यानी कि हाइड्रोजन बनता कैसे है, Preparation Of hydrogen, हाइड्रोजन बनता कैसे है। जी हाँ दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में आपको बता दिया था कि क्षार धातु और हैलोजन धातु से हाइड्रोजन की समानताएं क्या क्या है और डिफरेंस क्या क्या है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आपको वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ से देख लीजिए। अदरवाइज मेरे चैनल के इन प्लेलिस्ट या फिर वीडियो आ जाएगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि हाइड्रोजन का निर्माण कैसे होता है, जिसमें आपको पढ़ना है जल से हाइड्रोजन कैसे बनाएंगे, यानी कि बाई वाटर, जिसमें गर्म जल से और ठंडा जल से और भाप से, इन तीनों से बनाने की विधि सीखनी आपको हाइड्रोजन की। दूसरा अम्ल से और तीसरा क्षार से। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग पहला पढ़ते हैं जो है कि जल से। ठीक है, और जल में भी किस जल से, तो ठंडे जल से हाइड्रोजन कैसे बनाएंगे। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले क्या बोल रहा है, ठंडे जल से कैसे बनेगा। तो क्रियाशील धातु है, क्रियाशील धातु कौन कौन से हैं, जैसे कि सोडियम, पोटेशियम इत्यादि। ठंडे जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। मतलब जो क्रियाशील धातु है, हैं वो ठंडे जल के साथ अभिक्रिया करेंगे और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करेंगे। ठीक है, for example two N A plus two H two O, ये क्या है, ठंडा जल। ठीक है, जो अभिक्रिया करके बनाएगी two N A O H plus H two, H two gas दिया, मतलब एच टू का निर्माण हो गया। ठीक है, ठीक इसी प्रकार two K plus two H two O, ये बनेगा two K O H plus H two, H two का निर्माण हो गया। तो यही बोल रहा है कि क्रियाशील धातु है, जैसे कि सोडियम, पोटेशियम एक्सेट्रा, ठंडे जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है, जो ये हाइड्रोजन गैस उत्पन्न किया। अब हम लोग जा रहे हैं पढ़ने दूसरा वाला, जो कि गर्म जल के साथ, मतलब गर्म जल से कैसे हाइड्रोजन प्रोड्यूस होगा, ठीक है, कैसे बनेगा। तो कम क्रियाशील धातु है, जो धातु कम क्रियाशील होगी, जैसे कि manganese, sorry magnesium, zinc etcetera, गर्म जल से अभिक्रिया करके एच टू गैस प्रदान करती है। जो कम क्रियाशील धातु होती है वो है कि गर्म जल के साथ अभिक्रिया करेंगे और एच टू गैस प्रदान करेंगे। फॉर एग्जाम्पल देखिए, example Z N plus H two O, ठीक है, ये क्या बन जाएगा, Z N plus H two O मिलकर बनाया जेड एन ओ और एच टू गैस प्रोड्यूस कर दिया। ठीक है दोस्तों, एक दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि एम जी, ठीक है, और प्लस एच टू ओ, ये क्या बनाएगा, M G plus H two O, ये क्या बनाएगा, M G O plus H two gas produce करेगा। गैस को हम ऐसे ऊपर की तरफ तीर का डायरेक्शन देते हैं ताकि पता चलता है इसे कि ये गैस निकल रहा है, ठीक है। अब तीसरा देखेंगे भाप के साथ अपक्रिया। मैंने ठंडा जल गर्म जल पढ़ा दिया, अब भाप के साथ अपक्रिया देख लीजिए। भाप के साथ क्या बोलता है कि सबसे कम क्रियाशील धातु है, सबसे कम क्रियाशील धातु है जैसे कि F E S N etcetera, उच्च ताप पर भाप को अपघटित कर एच टू गैस उत्पन्न करती है, ठीक है। उच्च ताप पर जो कम क्रियाशील धातुएं होती है वो भाप को अपघटित करके एच टू गैस उत्पन्न करती है। For example three F E plus four H two O, ये हो गया F E three O four four H two, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस किया, तो ये हो गया हमारा भाप के साथ हाइड्रोजन गैस कैसे बनेगा, ठीक है। मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, हाइड्रोजन का निर्माण हम लोग पढ़ रहे हैं जिसमें जल के साथ, अम्ल के साथ और भस्म के साथ अपक्रिया आपको करके हाइड्रोजन गैस मुक्त कराना है, ठंडे जल से, गर्म जल से और भाप से, इन तीनों का टाइप जो है कि जल में पड़ना है। तो ठंडे जल से जो कम क्रियाशील धातुएं होती, सॉरी जो ज़्यादा क्रियाशील धातुएं होती है जैसे कि सोडियम, पोटेशियम एक्सेट्रा, ठीक है, वो ठंडे जल के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। जैसे कि two N A plus two H two O मिलकर बनाया two N O H plus H two, ठीक है। और गर्म जल के साथ अभिक्रिया तो जो कम क्रियाशील धातु है जैसे कि मैग्नीशियम, जिंक, गर्म जल के साथ अभिक्रिया करके एच टू गैस प्रदान करती है। जैसे कि Z N plus H two O, Z N जो है कम क्रियाशील धातु है वो एच टू ओ से अभिक्रिया करके जेड एन ओ बना लिया और एच टू गैस प्रोड्यूस कर दिया, ठीक है। इसके बाद अब है भाप से अभिक्रिया, तो जो सबसे कम क्रियाशील धातु होती है, सबसे कम क्रियाशील धातु है जैसे कि F E, iron, S N etcetera, उच्च ताप पर भस्म सॉरी उच्च ताप पर भाप को अपघटित कर एच टू गैस उत्पन्न करती है, जैसे कि three H two O plus four three F E plus four H two O, ये मिलकर बनाया F E three O four plus four H two, ठीक है। तो यहाँ भी हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस किया, ठीक है। तो ये हमारा हो गया हाइड्रोजन का निर्माण जो है कि जल से। अब हम लोग पढ़ेंगे अम्ल से और क्षार से। हाँ तो दोस्तों अब हम लोग देखते हैं कि अम्ल से कैसे हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करेंगे। तो देखिए क्या बोल रहा है कि कम क्रियाशील धातुएं अम्लों से अभिक्रिया करके एच टू गैस उत्पन्न करती है। जो कम क्रियाशील धातु होती है वो अम्ल से अभिक्रिया करेगी और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करेगी। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि Z N plus H C L, ठीक है, ये मिलकर क्या बनाया, Z N C L two plus H two, ये एच टू गैस निकल गया। ठीक है, तो ये हमारा हो गया अम्ल से। एच सी एल क्या है, अम्ल है। जेड एन क्या है, कम क्रियाशील धातु है, अभिक्रिया करके एच टू गैस मुक्त कर दिया। ठीक है, एक ले लीजिए मैग्नीशियम का plus H C L two H C L, इसको बराबर कर देते हैं, M G plus two H C L मिलकर बनाया M G C L two plus H two. ठीक है, तो हमारा जो कम क्रियाशील धातु होती है वो अम्ल से अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है। ठीक है, अब क्षार से देख लीजिए हाइड्रोजन गैस कैसे बनेगा। तो कुछ धातुएं क्षार के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस बनाती है। कुछ जो धातु होते हैं वो क्षार से अभिक्रिया करते हैं और हाइड्रोजन गैस बनाते हैं। ठीक है, for example Z N plus two N A O H, ठीक है, ये मिलकर क्या बनाया, N A two N A two Z N O two plus H two. देखें यहाँ पे हाइड्रोजन गैस निकल गया। ठीक है, तो ये होता है क्षार से हाइड्रोजन गैस का बनना। ठीक है दोस्तों, तो आइए आप लोगों को समझ में आ गया होगा। मैंने जल के साथ बता दिया, अम्ल के साथ बता दिया, क्षार के साथ बता दिया। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि सभी नए अपडेट आपको मिलता रहे और आप रेगुलर स्टडी करते रहें। Thank you.